सुप्रभात बच्चों, आज हम एक क्रियात्मक कार्य करने जा रहे हैं, पेड़ों के नाम। ये पेड़ों के नाम बच्चों असाइनमेंट में भी आएँगे आपको, इसे आपको कॉपी नंबर पाँच में लिखना है। तो चलिए आरंभ करते हैं हमारा कार्य। पेड़ों के नाम, कौन-कौन से पेड़ होते हैं जिनके पिक्चर आपको दिखाए जाएँगे नाम के साथ, उसे आपको ध्यान से देखना है। नीम का पेड़, यह बहुत काम का पेड़ है। इसकी पत्तियों से बच्चों सारे चर्म रोग खत्म हो जाते हैं। इसके पत्तियों को पानी में उबालकर उससे स्नान करने से हमारे त्वचा के सभी रोग खत्म हो जाते हैं। इससे साबुन, कॉस्मेटिक आदि भी बनता है। सेब का पेड़, सेब के बारे में आप सभी जानते हैं। एप्पल ट्री, एक सेब जो रोज खाता है वह डॉक्टर को अपने पास नहीं फटकने देता है। डॉक्टर हमसे कोसों दूर रहते हैं, यानी कि हम सेहतमंद रहते हैं। मैंगो ट्री, आम का पेड़, आम से कई सारी चीज़ें बनती हैं, जैसे जूस, अचार, मुरब्बा, चटनी, आमरस आदि। ये पीले रंग का एक फल है और ये गर्मियों में आता है। इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया होता है। गुलमोहर पेड़, बच्चों ये हमारे आसपास ही देखने को मिल जाते हैं ये पेड़। इसमें लाल रंग के फूल और देखो कितनी ज़्यादा तादाद में दिखाई दे रहे हैं। ये हमारी कॉलोनी में भी दिखाई देते हैं। डेट पाम, खजूर, ये नारियल के पेड़ की तरह ही इसका आकार होता है। इसका फल खाने में बहुत मीठा होता है। इसके फल में एक बड़ी गुठली बोलते हैं जिसे बीज, वह भी होता है। नारियल का पेड़, कोकोनट ट्री, नारियल ऊपर से सख्त और अंदर से नरम होता है।
ये इसका पानी भी बच्चों बहुत स्वादिष्ट होता है और फ़ायदेमंद भी होता है। बैम्बू ट्री, बाँस का पेड़। ये बच्चों देखो, ये लंबे लंबे ये बाँस दिखाई दे रहे हैं आपको। इससे कई सामान बनाया जाता है। कदम्ब का पेड़, ये इसमें जो गोल गोल आपको ये दिखाई दे रहे हैं, ये इसके फूल हैं। इसमें बहुत खुशबू होती है, महक होती है। बैनियन ट्री, बरगद का पेड़, इसे तो आप जानते हैं, ये हमारा राष्ट्रीय पेड़ है। इसमें जो ये लटाएँ जो दिखाई दे रही हैं आपको, लटक रही हैं, ये जब पेड़ बहुत पुराने हो जाते हैं तब बनियन ट्री में ये लताएँ अपने आप उत्पन्न हो जाती हैं। तो ये हमारा बैनियन ट्री, बरगद का पेड़, राष्ट्रीय पेड़। इसकी उम्र बहुत लंबी होती है। बेल ट्री, बेल का ये देखो, ये गोल गोल जो दिखाई दे रहे हैं, इसके फल हैं। ये गर्मियों के में आने वाला फल है और ये बहुत ठंडक देता है। इसका शरबत भी बनाया जाता है। साल का पेड़, साल ट्री, ये देखिए, ये काफ़ी बड़े बड़े होते हैं और ये जंगलों में लगते हैं। कटहल का पेड़, जैक फ्रूट ट्री, कटहल जिसकी हम सब्जी भी खाते हैं और उसकी कई चीज़ें बनती हैं बच्चों, अचार भी बनता है कटहल का। और ये बड़े बड़े होते हैं ये फल। सैंडलवुड, चंदन का पेड़, इसमें खुशबू बहुत होती है और इसकी खुशबू से जो सांप हैं इसके आसपास रहते हैं। इसके बच्चों जंगल होते हैं। टैमरिंड, इमली, आपने पढ़ा है ना, ई से इमली, ये बहुत खट्टी होती है और ये हमारी खाने में भी काम आती है।
सागवान, टीक, इसकी लकड़ियों से बच्चों फर्नीचर बनाया जाता है, खिड़की दरवाजे बनाए जाते हैं। ये बहुत मजबूत लकड़ी होती है। इसके जंगल होते हैं और यहाँ बहुत तादाद में लगती है। चीड़, पाइन, ये एक आकार में बढ़ता है बच्चों, देखो ऊपर से छोटा और नीचे से बड़ा। सागौन, टीक, इसकी लकड़ी बहु बहुत मजबूत लोहे की तरह होती है और ये भी फर्नीचर बनाने के काम आती है। जैम्बुल, जामुन, ये एक छोटा और काले रंग का फल है बच्चों और इसका स्वाद बड़ा अच्छा होता है और ये भी एक सेहतमंद फल है। तो बच्चों देखा आपने ये सारे पेड़ों के नाम चित्र सहित आपने जाने, इनके नाम आपको कॉपी में लिखने हैं और याद करने हैं। असाइनमेंट में इनके सभी नाम मैं आपको लिख कर दूंगी, आपको उन्हें लिख कर अच्छे से याद रखना है।